16 अगस्त की साम 7 बज कर 13 मिनिट पर सूर्यदेव अपनी ही सिंग्रासी में प्रवेज करेंगे जहां सूर्यदेव के प्रवेज करने से सिंग्रासी में त्रीग्रही योग बनेगा। नाकरात्मग परभाव पड़ेगा जिसके लिए उन्हें कुछ विशेश उपाये करने होंगे हरिद्वार के विद्वान जोतिसी पंदित सचांग सेखर सर्मा ने लोकल 18 को क्या कुछ कहा है सुनिए सिंग राशी पर त्री घ्रय योग करते हैं कि तीन घ्रय आ रहे हैं और सोला तारिक से आ रहे हैं सोला तारिक को सूरे सिंग राशी पर आ जाएंगे और वो एक महीने के लिए रहेंगे लेकिन पहले से शुक्र बुद्ध उस राशी पर है तो तीन घ्रय से यहाँ पर एक तो वुग अधितलियों बन जाता है सूर्य और बुद्ध से, दूसरा शुक्र और बुद्ध से, लक्षमयोग राज लक्षमयोग भाश्मयोग भी इसको कहते हूं, यह वंता है। और कन्याराशी के स्वामी भी बुध हैं जो वहां पर बैटे हैं तो कन्याराशी वालों के लिए थोड़ा समय अच्छा नहीं है या यह कह सकते हैं कन्याराशी वालों के लिए इस समय जो पैसा खर्च होगा वो अनावश्यक रूप से होगा पैसा बहुत खर्च होगा इसको तो अगर थोड़ा सा ये positive लेंगे कन्या राशी वाले तो ये कह सकते हैं इनके घर में कोई कारिक्रम है तो वहाँ जो पैसा इन्होंने budget बनाये वाई है उसे extra पैसा इनका लगेगा या इनको कोई ना कोई कीमती चीज कोई ना कोई इनका जो expensive assets होते हैं उसमें loss की योग भी ह फोन खो सकता है इनका कोई इनका कीमती समान खो सकता है तो कन्या राशी वालों के लिए शुब है और घर में किसी के व्यक्ति के बड़े बुज़र्ग जो हो विशेश रूप से महिला किसी बड़ी बुज़र्ग महिला के वज़े से इनका जो medical में खर्चे होने का योग है कन्याराशी वालोग का स्वामी बुद्ध बनता है और बुद्ध का आधिपत्ते हैं यहाँ पर है तो बुद्ध के लिए यह उपाय कर सकते हैं बुद्धवार को बगवान गणेश जी को कोई भी मिठा भोग लगाएं और कनकधारा स्तोत्र का पाथ यह कर सकते हैं साथ में पक्षियों को पानी दे जो पक्षी जिस तरह का फूड खाते हैं जबरदसी कोई नहीं है जिस तरह का फूड जो पक्षी खाना चाते हैं वो उनको खिलाएं तो कन्यराशी वालों के लिए पक्षियों को भोजन देना पानी देना और अग्वान गणेश के स्तूति करना पर बुद्राइंगे तो 16 तारिक से 21 अगस्त तक ये लगब 5-6 दिन ये त्री ग्रही योग रहेगा